So hey yo what's up guys welcome back to the channel everyone IPL का अगर आप इतिहास उठा के देखते हो तो किंग्स इलेवन Punjab की टीम ने काफ़ी उलटफेर करे हैं अपनी टीम में और कितने ही कप्तान बदले हैं। तो आज के इस वीडियो में चलो यही बात करते हैं कि किंग्स इलेवन Punjab के वो कौन से दस खिलाड़ी हैं जो Punjab की टीम को छोड़ने के बाद बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करके गए हैं। यानी कि Punjab की टीम ने कौन से दस ऐसे खिलाड़ी को Release किया है जो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं और उनको Release नहीं करना चाहिए था। Ten players Kings Eleven Punjab shouldn't have released या Punjab Kings shouldn't have released. Number 10 की बात करते हैं तो यहाँ पर मैंने नाम रखा है ओइन मॉर्गन का। साल 2017 में, अभी तीन चार साल पहले ही ओइन मॉर्गन को खरीदा था Punjab की टीम ने, लेकिन कुछ खासा मैचेस मिले नहीं और फिर उसके बाद Release कर दिया। तो ओइन मॉर्गन आपके लिए एक बहुत अच्छी डील होती। अभी तीन साल में ओइन मॉर्गन आपके लिए काफी अच्छी कप्तानी कर सकते थे, मिडिल ऑर्डर में बहुत अच्छी बैटिंग करते थे, तो ओइन मॉर्गन को Release नहीं करना चाहिए था या मतलब बाय बैक कर लेना चाहिए था। नंबर नौ पे यहाँ पर मैंने रखा है रविचंद्रन अश्विन। साल 2018 में रविचंद्रन अश्विन ने Punjab की टीम की कप्तानी भी करी थी, लेकिन 2019 में पता नहीं क्या हुआ, कुछ इंटरनल डिस्प्यूट्स भी हुए थे और उसकी वजह से रविचंद्रन अश्विन यहाँ पर ट्रेड हो गए थे दिल्ली कैपिटल्स में। लेकिन Punjab अगर यहाँ पर अश्विन को रखती तो अश्विन पहली बात तो एक थोड़े अच्छे कप्तान है, उनकी कप्तानी मेरे को पर्सनली थोड़ी सही लगती है और साथ ही में बॉलर तो है ही वो अच्छे, और एज ए कैप्टन अगर वो खेलते हैं ना तो बहुत ज्यादा मजा आती है। तो अगर अश्विन रहते तो बहुत सही रहता। अब बात करें तो नंबर आठ पे मैंने रखा है दिनेश कार्तिक को। अब दिनेश कार्तिक आप बोलोगे कि अभी कोई बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दे रहे हैं, तो मैं बोल रहा हूं दिनेश कार्तिक साल 2011 की बात कर रहा हूं। दिनेश कार्तिक को साल 2011 में Punjab की टीम ने खरीदा था। कार्तिक ने आ, मतलब कम ही मैचेस खेले थे, कोई बहुत ज्यादा मैचेस खिलाए नहीं, उसके बाद Release कर दिया। तो अगर आप कार्तिक को रखते तो आपके लिए कैप्टनसी ऑप्शन भी हो जाता और साथ ही में मिडिल ऑर्डर में कार्तिक एक बहुत अच्छी बैटिंग अभी कर लेते। और अभी का सिनेरियो देख लेते हो तो अभी Punjab के पास मिडिल ऑर्डर में सरफराज खान है, मनदीप सिंह वगैरह है, तो इनसे बेटर तो दिनेश कार्तिक एनी डे रहने वाले हैं, तो कार्तिक को आप रिटेन कर सकते थे। नंबर सात पे मैंने रखा है राहुल तेवतिया को। साल 2017 में राहुल तेवतिया Punjab की टीम का हिस्सा थे, लेकिन ऑब्वियसली ज्यादा मैचेस मिले नहीं, फिर Release हो गए। मेगा ऑक्शन आ गया था तो मेगा ऑक्शन में वहां पर आप खरीद सकते थे, लेकिन नहीं खरीदा। और राहुल तेवतिया अभी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं, राजस्थान रॉयल्स के एक नंबर चार नंबर पांच पे अच्छे बैट्समैन बन के आ रहे हैं, एक अच्छा ऑलराउंडर है, तो आप इनको और खिला सकते थे, आपने इनको गलती करी छोड़ के। नंबर छह पे मैंने रखा है संदीप शर्मा को। संदीप शर्मा एक अंडररेटेड बॉलर है, आईपीएल में इनके स्टैट्स बहुत ज्यादा लाजवाब है और ऐसा नहीं कि संदीप शर्मा एक ही सीजन खेले, Punjab की टीम से संदीप शर्मा ने पांच सीजन खेले हैं। 2013 से 2017, 13, 14, 15, 16, 17, पाँच सीजन यहाँ पर संदीप शर्मा ने खेले हैं किंग्स इलेवन Punjab से। अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पर संदीप शर्मा का था। उसके बाद अब सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ़ से भी संदीप शर्मा एक अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं तो आपका एक प्रबल इंडियन बॉलर हो जाता है, इंडियन फास्ट बॉलर हो जाता आपका एक बहुत अच्छा। तो लेकिन गलती करी यहाँ पर संदीप शर्मा को छोड़ के। इसके बाद नंबर पाँच मैंने रखा है मार्कस स्टोइनिस को। मार्कस स्टोइनिस इनकी टीम में तीन सीज़न थे 2016, 17, 18, लेकिन उतने मैचेस मिले नहीं। बैटिंग ये अच्छी करते हैं, अगर आप इनको अप द ऑर्डर खिलाओगे तो ये और अच्छा खेल लेंगे और साथ ही में बॉलिंग भी इनकी अच्छी है। अभी दिल्ली कैपिटल से ये काफी अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं तो मार्कस स्टोइनिस को भी यहाँ पर Release नहीं करना चाहिए था। उसके बाद वो ट्रेड हो गए थे आरसीबी की टीम में।
इसके बाद मैंने रखा है नंबर चार पे शार्दुल ठाकुर को। शार्दुल ठाकुर अभी इंडिया के लिए काफ़ी अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं, चेन्नई सुपर किंग्स के लिए भी आईपीएल में बहुत अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं। तो शार्दुल ठाकुर को अगर आप रिटेन करके रखते हो उस टाइम पे तो बहुत अच्छा पिक आपके लिए रह सकता था, लेकिन ये भी ट्रेड हो गए थे राइजिंग पुणे सुपर जाइंट्स में।
नंबर तीन पे यहाँ पर मैंने बड़ा नाम रखा है वरुण चक्रवर्ती का, टॉप थ्री में एंटर कर चुके हैं। नंबर तीन पे है वरुण चक्रवर्ती। साल 2019 के टॉप बाय थे, काफी बड़ी मोटी रकम में वरुण चक्रवर्ती को खरीदा था, शायद एक या दो मैच ही खेले थे, उसके बाद I guess injured हो गए थे, मैचेस नहीं मिले थे। लेकिन हाँ, अगर आ, वो शायद इंजर्ड हो गए थे, अगले सीजन आप ऑब्वियसली इतने बड़े रकम में रिटेन तो नहीं करने वाले थे, लेकिन अगर बायबैक करने की सोचते एक दो करोड़ रुपए कम में, छह करोड़ में भी अगर वरुण चक्रवर्ती आपको मिलते तो वर्थ इट पिक है। 2020 में केकेआर के लिए बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया, 2021 में अभी जो आईपीएल फेज वन हुआ वहाँ पर केकेआर के लिए अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं। इंडियन टीम में भी डेब्यू कर चुके हैं, मिस्ट्री स्पिनर है। अभी श्रीलंका सीरीज में भी वरुण चक्रवर्ती ने अच्छी बॉलिंग करी है, तो चक्रवर्ती आपके लिए एक बहुत आइडियल पिक होते थे, लेकिन हाँ वरुण चक्रवर्ती को फिर इन्होंने Release कर दिया। नंबर दो पे मैंने रखा है एक और बड़ा नाम टी नटराजन। क्या आपको पता है साल 2017 में टी नटराजन किंग्स इलेवन Punjab की टीम का हिस्सा थे, लेकिन ज्यादा मैचेस वहाँ पर भी नहीं मिले, फिर Release हुए और सनराइजर्स हैदराबाद ने इनको खरीदा। हैदराबाद की तरफ से भी अच्छा परफॉर्मेंस अब निकल कर आ रहे हैं। टीम इंडिया का तीनों ही फॉर्मेट्स में ये डेब्यू कर चुके हैं, ऑस्ट्रेलिया टूर में टी ट्वेंटी, ओडीआई, टेस्ट सब में अच्छा खेल रहे हैं ये। तो टी नटराजन आपका एक बहुत अच्छा मेन बॉलर हो जाता, तो लेकिन इनको भी Release कर दिया। और इसके बाद बात करते हैं नंबर एक की, तो नंबर एक पे यहाँ पर मैंने रखा है सैम करन को। सैम करन 2019 के आईपीएल में डेब्यू कर रहे थे अपना आईपीएल का और वो सीजन खेला था किंग्स इलेवन Punjab की टीम से। अब ये तो मेरे को 101% नहीं समझ आता कि Punjab के मैनेजमेंट ने क्यों Release किया सैम करन को। ठीक है, थोड़ी मोटी रकम थी, करीब सात या आठ करोड़ थे, मेरे को याद नहीं आ रहा है, लेकिन इतनी बड़ी रकम में वो वर्थ इट पिक था। सैम करन ने आपके तरफ से बॉलिंग भी अच्छी करी, बैटिंग भी अच्छी करी, फील्डिंग भी अच्छी करी। बॉलिंग में पहले ही सीजन में उन्होंने हैट्रिक चटकाई थी, बॉलिंग अच्छी वो कर ही रहे थे, साथ ही में बैटिंग में भी वो अप द ऑर्डर अच्छी बैटिंग कर रहे थे। एक, एक दो बार उन्होंने शायद ओपनिंग भी करी थी, नंबर तीन नंबर चार पे भी वो खेले थे। तो सैम करन एक बहुत अच्छा पिक था, आप इनको ऐसा ऑलराउंडर बहुत अच्छा बना सकते थे, लेकिन आपने Release कर दिया। फिर अब महेंद्र सिंह धोनी की चेन्नई सुपर किंग्स ने उनको खरीदा और अब तो ये सिचुएशन है कि सीएसके की टीम सैम करन को 10 या 11 करोड़ रुपए देकर रिटेन भी कर सकती है। तो इस कैलिबर का प्लेयर था और रिटेन करना चाहिए था, लेकिन Punjab का मैनेजमेंट मेरे को नहीं पता क्या चल रहा है उधर। तो बस ये तो थे टॉप टेन प्लेयर्स जो Punjab की टीम ने Release किए और बहुत अच्छा परफॉर्मेंस आज तक देते आ रहे हैं। अब देखते हैं आगे Punjab ऐसे ब्लंडर्स और करेगा नहीं करेगा I don't know. अब तो Punjab Punjab kings बन चुकी है, तो लेट्स सी क्या होता है नई Punjab kings के साथ। सो बस मेरी तरफ से आज की ये वीडियो थी, अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कर देना। बाय बाय, ठीक है।